Secondary School Employees Cooperative Credit Society के अध्यक्ष चंद्रकांट पाठिल एवं सचिव किसोर पाठिल पर शिक्षिकों की गाड़ी कमाई का करोड़ो रुपए का आर्थिक गोटाला करने का गंभीर आरोप संसापक तक संचालक जेयर पाठिल ने लगाया है बतादे की एक प्रेस कांफरेंस के दवरान जेयर पाठिल और एक्स डारेक्टर सिवाजी सेंडगे राज बुराटे सतेंद्र सिंग की टीम ने एक प्रेस कांफरेंस के दवरान कई संसनी खेज आरोप बर्तमान अध्यक्ष चंद्रकांट पाठिल और उनकी टीम के लोगों पर लगाया है जिसमें फर्जी तोर पर सिक्षकों की भर्ती गैर कानूनी डंग से जमीन की खरीद फरोग और सुसाइटी के अंदर मरे हुए लोगों को फर्जी लोगों को लोन देने का मामला सामने आया है आए आपको हम बताते हैं इस सम्मंद में प्रेस कान्फरंस के दावरान जियार पाटिल एवं उनकी टीम के लोगों ने क्या खुशका और एटी टू से मैं इस समस्ता में अध्यक्षे सेक्रेटरी खजिंदार तद्ने संचलक ऐसे काम कर रहा हूँ आज फॉर्टी वन येर्स मैं उदर काम कर रहा हूँ अभी जो लोग है नेतरूतों में उनके जो काम चल रहे है वो प्रोशियर नहीं चलाते प्रोशियर अब बराबर अभी जो जगा लिया पावने दो करोड का उसमें कोई प्रोशियर फालो नहीं किया गया ना जहरा दिया ना सर्च रिपोर्ट लिया और इसी वज़े से क्य क्या हो गया पूरा पैसाज दुसरे जग गया और का नाम भी इस आद बारा पे नहीं आ रहा है यह अफना सब पूरा गोटाला हो गया है इसके पीछे कौण है जो इतना बड़ा गोटाला हुआ इसके पीछे अफ़ी की जो चेर्मना है चंदरगांथ पाटील और सच्छु ज में आप तक क्या कहरा है जो इतना बड़ा घोतरा हुआ है एप शिख्शकों का से स्टीक सरीक् Olha में स्टीर्ट शिक्षक धाने जी खीशक सिविसaltra वो उनको payment करता है ऐसे अनूदानिज सरकारी पगार प्राप्त करने वाले शिक्षकों की इसमें आम लोगों के 16 नहीं है यह पहली बाग यह शिक्षक कोका पैसा है शिक्षक के तर कर्मचारी का पैसा है शिक्षक अपने देश में एक सनमानित और पुजनिय माना जाता है उनके पसीने का फून का पैसा यहां पर रहता है वो पैसा अद्यक्षर चंदरकान पाटील सचीव किशोर पाटील और उनके संचालों को ने यह पैसा गेर तरीके से अपहार कर ब्रश्टाहचार कर उस पैसे को खाया है और यह गलत बात है अगर गोटाले निकाले जाए तो कम से कम सतर करोड के उपर के उपर लेकिन हाली ताजा एक बात बताना चाहता हूं महाबलेश्वर में जगा खरीदनी चाहिए क्यों खरीदनी चाहिए तो हमारा एक ट्रेनिंग सेंटर हो लेकिन हम हमारी संसा का जो वाईलिओ उस वाईलिओ में में ट्रेनिंग सेंटर बनाने का या फिर फिर उभार दे का खड़ा करने का कोई उधेश नहीं है तो इन्हों ने जो है दी खराइंग आपन जो है उस करारर अजुन नीजो लिलाव निकालाव कि छार कि निकाला जबकि 6 साल पर्सनल इंट्रेस्ट पता नहीं इन्होंने तुरंज जो है उस लिलाव की किमत जो होती है उभर दी उसके बाद भी उन्होंने जो आगे का पैसा होता है उभर दिया और उसके बाद डारेक्टर बाड़ी में इस प्रस्ताव को रखा कि हमें यह जागा खरीदी करनी है पर्टीशिपिट होने के बाद इनको पहले तो टेंडर निकालना चाहिए था निवेदा निकालनी चाहिए थी उसके बाद किसी तद्जय को नेम कर उनको सर्च रिपोर्ट निकालना चाहिए था यह सब इन्होंने कुछ किया नहीं और डारेक्टर बाड़ी में भी मुजाता हुआ है यह सवदा हुआ मार्च में और सप्टेमबर है सब्टेमबर तक अज जगा सेटरी स्कूल एंप्लॉयज कोरफरीडि फ्रिटी आपर नहीं है जब जगांब के तरिख leaking है यह साथ बारा है जनाब ये साथ बारा है इस साथ बारा पे सेकेंटरी स्कूल एंपलोईज को अपरेटिव क्रेडिस सोसाइडी का नाम नहीं है साथ बारा आज का है आज के तारीक का तो आप किस हिसाब से उस जगे पे बांधकाम करने की मंजूरी हम यहाज़ें में रख सकते हैं उस सुषेय को हमने रख सकते हैं इसके खिलाफ हम कोर्ट में गये बोस जांतेकि और इस सब्सक्राइब धने का कि भाया आप पेशिक कीजिए सारे सबूत दीजिए उसके बाद देखेंगे मतलब कल के एजियम में तीन सप्टेंबर को जो एजियम हो रही है उस एजियम में ये पंद्रावा जो मुद्दा था महाबलेश्वर में बांका अपन करने का उस पे आप डिसीजन ले नहीं सकते ये कोट ने कहीं दिया इतना ही नहीं हमने जिल्ला उपनी बंदक हमने आयुकत सवकर खाता इनके बास द्वरखास की उन्होंनों भी अधिकारी को नेम कर अधिकारी को चुन कर इस पर अच्छी तरह से कारवाई करने के लिए चोकशी जो होती है इंक्वाईरी बिठाई है और उसका अवाल मंगाया है और जैसे ये अवाल आजाएंगे कोट का आगे का रिपोट आजाएगा हम उन पर कानुनी तोर पर होज़दारी गुना दाखल करेंगे क्योंकि ये शिक्षकों का पैसा है शिक्षक जो है वो कई दो नमबर का धंदा कभी करता शिक्षक प्राम स्कूल ही नहीं वो जो बोगस टीचर जो टीचरों को गॉवर्मेंट का एडूकेशन डिपार्डमेंट सालरी देता ही नहीं है जो बोगस टीचर को दर्च कर उनको सवासत बनाया उनको लोन दिया लोन देने के बाद यह लोन पाच-दस लाग का नहीं पचीस पचीस लाखों का लोन दिया ऐसे एक नहीं 26 चाखा हैं कितने लोग हैं उनको ऐसा बोगस लोन दिया बोगस लोन देने के बाद उन सवासत को म मुद्ध किया उसको आगे मुरुद बता दिया उसका डुबलिकेट जो है मुरुद दाकला डेट सेटिपेट जोड दिया और उनका करजा माफ करवा दिया ऐसा बहुत ही जबरदस बहुत सारा प्रैक्टिस इनों ने फ्रॉड किया हुआ है तो इन सभी के बारे में इंक्वै चालू है और इस इनकायरी के जैसे जैसे नतीज आएंगे आज जिनों ने इस शिक्षकों की पकरदार पतसमस्ता को साफित किया ऐसे जयार पाडिल सर जो तभी से लेकर अध्यक्षय चेर्मेन सेक्रेटरी और आज भी आज भी वहाँ पे डारेक्टर है ऐसे नहीं कि अभी की है और आपके सामने आज अपना जो कहना है वो रखा है सोसाइटी के महारष्ट की जितने भी 35,000 के उपर सबासाद हैं उनको हम कहना चाते हैं कि इस व्रष्टाचार को नजर अंदाज न करें इसके खिलाब आवाज उठाए और तीन तारीक को सुबह बराबर साड़े न दीजिए हमने मांग की हैं और वो भे पहल आमने की हैं मेरा नाम सतिंद्र सिंग है और मैं पूर्व डारेक्टर रह चुका हूं जैसा कि विसे आपके सामने आया है इस विसे के लिए स्री सिवाजी सेंड़े स्री राज बुराटे और मैं सतिंद्र सिंग लगातार पिछले तीन चार बर्सों से लगातार इसके लिए हम फाइट कर रहे है और सभासत के हीतों के लिए यह जो चुना हुआ संचालग मंडल है यह جो है अपने नैतिक पदरवन पर अपने नैतिक अस्तर से नीचे आ गया है जो सभासतां के हीत के लिए उसका व्यक्तिगत हीद के लिए उप्योग किया जा रहा है यही नहीं यहां तक की जब करमचारी भरती थी इन्हों ने अपने रग्त सम्भाइट रहा अपने नातेवाय की भरती की नातेवाय की भरती के खिलाब लेबर पूर्ट सिर्दा इनको हाई कोड़ में लेबर पूर जो है सेकेंटरी सोचाइटी के मादम से देते हैं अगर इसको पकड़ा जाए तो हर साल का करोनो रुपे का घोटाला यह जो है अपने रक्त संबंदियों को कोड के आदेश के बावजूद पेमेंट करके कर रहे हैं जो की सरासर जो है अत्याचार अन्नायपूर्ण कारक है कि जहां तक कि इसका भी हम विरोध कर रहे हैं यह इसलिए मेडिया में इसके सामने आपको लाया गया और समय समय पर हम जयार पार्टी सर को भी सूचित करते रहे हैं इन विस्यों को लेकिन बाद में जब महावलेस्टों का प्रकरन हुआ तब जाकर सारा जो है एक हैं हर एक प्रूफ हर एक दस्तावेज 35-35,000 के जो सवासत हैं और रात के एक वजए या सुबद चार बज़े बोले तो वह भी पेपर हमको प्रस्तुत कर सकते हैं यह हमारे संस्था पर किसी पर आरोप नहीं है वास्तिविक्ता है क्योंकि संस्था नेतिक पतन से नीचे ज जाएगा यह बोगस कर्मचारियों की इन्होंने भरती है और सारे खुन के रिष्टार भरे हुए